फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel excellence by APS पर। मैं डिस्कस करने वाला हूं आज साइंस के पार्ट फोर, इससे सॉरी World G.K का पार्ट फोर। इससे पहले part first, second and third discuss कर चुका हूं। वो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक दे रखी है, वहां से आप वो वीडियोस देख सकते हैं। लास्ट ईयर के सॉल्व पेपर हिंदी, इंग्लिश, पर्यावरण, मैथ और है ना साइंस के टॉपिक्स पर वीडियो जो है ना बना चुका हूँ। वो वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में जाकर मिल जाएंगी, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके excellence and model school entrance exam के लिए। सो क्वेश्चन जैसे ही मैं करवाता हूँ उनके क्वेश्चन के साथ ही आप क्वेश्चन लिखते जाइए, लिखते जाइया करें, जिससे लास्ट टाइम आप अच्छे से रिवाइज कर पाएंगे कम समय में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह जो है ना वो कौन सा है वो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बुध। बुध इसका सही आंसर है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए भी। Next question number sixty two, सूर्य ग्रहण तब होता है जब, सूर्य ग्रहण कब होता है? ये है ना सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच जब आ जाता है तब ये सूर्य ग्रहण होता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। Next question number sixty three, सर्वप्रथम चंद्रमा पर मानव कब उतरा था? तो सबसे पहले मानव चंद्रमा पर कब उतरा था? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ उनहत्तर में। डी ऑप्शन इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। Next question number sixty four, बलित पर्वत का निर्माण कैसे होता है? तो बलित जो पर्वत है उनका निर्माण कैसे होता है? चट्टानों में मोड़ पड़ने से इनका निर्माण होता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। Option D is the right answer, important question. Next, सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, ये क्वेश्चन आपके पेपर में कई बार पूछे जाता रहा है, एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है और ये इस बार भी आ सकता है। तो ये ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, पामीर का पठार। क्वेश्चंस को करने से पहले ये है कि आपको सारे क्वेश्चंस को लिखते जाना, जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे वो मैं आपको बताता जाऊंगा, जो भी क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछे जा चुके हैं वो भी बताऊंगा। कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे उनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताने होंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, दक्षिण भारत में चाय का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? तो दक्षिण भारत में चाय का प्रमुख स्रोत जो है ना क्षेत्र कौन सा है? ये जो है ना ऑप्शन ए नीलगिरी क्षेत्र सही आंसर है इसका और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट, Question number fifty sorry sixty seven, Alankeshwar किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? अलंकेश्वर जो है ना किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है पेट्रोलियम। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है पेट्रोलियम, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट, इस क्वेश्चन को लिखते भी जाइए और राइट भी है ना याद भी करते जाइए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, भागलपुर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? भागलपुर जो है ना वो किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? आ, ये जो है ना ऑप्शन डी इसका सही आंसर है रेशमी वस्त्र के लिए। रेशमी वस्त्र इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Question number sixty nine, most important question of है ना excellence and model school entrance exam. कई बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ भी चुका है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जनसंख्या के मामले में विश्व में किस देश का प्रथम स्थान है? मतलब कि जनसंख्या के स्थान में जो है ना सबसे पहला स्थान किस में है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस देश में पाई जाती है? तो ये है ऑप्शन बी चीन। चीन है ना फर्स्ट रैंक पर है, उसके बाद सेकंड रैंक पे है ना भारत है, भारत सेकंड रैंक पे। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भारत का जो है ना जनसंख्या की दृष्टिकोण से कौन से नंबर पे आता है, तो ये सेकंड नंबर पे आता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। So learn now and write now. Next question number seventy, Hirakud परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड जो परियोजना है वो किस राज्य में स्थित है? ये है उड़ीसा में। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है उड़ीसा। एंड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ चुका है। सो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। Next question number seventy one, Panama नहर किन दो समुद्रों को आपस में मिलाती है? जो पनामा नहर है वो किन दो समुद्रों को आपस में मिलाती है? ऑप्शन सी अटलांटिक एवं प्रशांत महासागर। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी अटलांटिक एवं प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, पूर्ण पाषाण युग के जीवन यापन का मुख्य धार क्या था? तो पूर्ण पाषाण के जो है ना जीवन यापन के मुख्य जो आधार था वो क्या था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी शिकार। शिकार इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। So learn now and write now. Question number seventy three, प्राचीन मानव ने सबसे पहले किस पशु को पालतू बनाया? प्राचीन जो मानव था उसने सबसे पहले किस पशु को पालतू बनाया? ऑप्शन ए कुत्ते को। कुत्ते को, ये राइट आंसर है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा रहा जाता रहा है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट Question number seventy four, Bharat में आकर आर्य जिस स्थान पर पहले पहले बसे, पहले पहल बसे उसे, उसे क्या नाम दिया गया? तो उसे जो है ना नाम आपको है ना ऑप्शन सी इसका सही आंसर है सप्त सिंधु, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सप्त सिंधु, सप्त सिंधु। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। Next question number seventy five, Sindhu घाटी सभ्यता के लोगों की आजीविका का मुख्य साधन क्या था? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। सिंपल क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए कृषि, ऑप्शन बी शिकार, ऑप्शन सी पशुपालन, ऑप्शन डी व्यापार। तो इसका जो भी राइट आंसर होगा आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, चौथी बौद्ध संगति किसके कार्यकाल में हुई थी? तो चौथी जो बौद्ध संगति है वो कनिष्क के काल में हुई थी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है Kanishka. Next question number seventy seven, Sanchi स्तूप का निर्माण करवाया था। सांची स्तूप का जो निर्माण है वो किसने करवाया था? ऑप्शन बी इसका सही आंसर है अशोक ने। अशोक इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता रहा है। चार मीनार कहाँ बना है? चार मीनार जो है ना वो कहाँ पर बना हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका, बताना है आपको कमेंट सेक्शन में, ठीक है, मैं नहीं बता रहा। गुलबर्ग में A option, B option Bijapur में, सी ऑप्शन दौलताबाद में, डी ऑप्शन हैदराबाद में। जो भी सही आंसर होगा कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। Next question number seventy nine, Hyder Ali का उत्तराधिकारी बना। हैदर अली का जो उत्तराधिकारी है वो कौन बना? इसका राइट आंसर क्या होगा? ये जो है ना आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान इसका सही आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्टी, भारत का विभाजन कब हुआ? भारत को जो है ना, भारत पाकिस्तान का विभाजन कब हुआ था? ये हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए, आ सकता है आपके एग्जाम में, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस तरह से हमने पार्ट जो है ना फोर World G.K का कंप्लीट कर लिया। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं उनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताने हैं। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं जिससे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और दोस्तों के साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें जिससे है ना उनके पास भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहुंच सकें। और चैनल के सब्सक्राइबर्स बढ़वाने की कोशिश ज़रूर करें जिससे कि मैं बहुत ही जल्द आपकी ऑनलाइन क्लास ले सकूं। जय हिंद फ्रेंड्स, जय Hind students, thank you for watching. ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, ठीक है।